इस तारिक को है सावन का पहला सोमवार जानले दुल्लब सयोग पूजा और पूजा मूरत हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल आस्था और जोतिश ग्यान में जिसमें कि मैं आपको बताती हूँ धार्मिक और जोतिश से जुड़ी कई इंटरस्टिंग बातें अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए और बैल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरी नहीं आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे तो चलिए मित्रो आज का हमारा टोपिक है इस तारीक को है सावन का पहला सोमवार जान लें दुडलब सयोग और पूजा महुरत सावन का महीना शुरू होने में बस कुछ ही दिन बाकी है सावन महीने में इस बार आठ सोमवार पड़ रहे हैं आईए जानते हैं पहला सोमवार सावन सोमवार 2023 डेट हिंदू धरम में सावन महीने को बेहत पवित्र माना गया है भगवान शीव की भक्ती करने के लिए सावन का महीना सर्वश्रेष्ट होता है चुकि सावन का महीना और सोमवार का दिन दोनों ही भोले नात को समर्पित है इसलिए सावन सोमवार को शिवजी की पूजा अर्चना के लिए विशेश माना गया है इस साल तो सावन का महीना और भी खास रहने वाला है साल 2023 में सावन महीना 69 दिन का होने वाला है वहीं सावन सोमवार भी चार की बजाए आठ होंगे सावन महीने में अधिक मास पढ़ने से ये एक महीने की बजाए दो महीने का होगा कब है सावन का पहला सोमवार? इस साल श्रावण मास या सावन का महीना 4 जुलाई मंगलवार से शुरू हो रहा है और 31 अगस्त को समाप्त होगा इस बीच 18 जुलाई से 16 अगस्त तक अधिक मास या पुर्शोत्तम मास रहेगा 4 जुलाई से 31 अगस्त के बीच 8 सोमवार पड़ेंगे इसमें पहला सावन सोमवार 10 जुलाई को पड़ेगा और आखिर सावन सोमवार 28 अगस्त को पड़ेगा सावन सोमवार 2023 तारीख पहला सोमवार 10 जुलाई, दूसरा सोमवार 17 जुलाई, तीसरा सोमवार 24 जुलाई, चोथा सोमवार 31 जुलाई, पाचवा सोमवार 7 अगस्त, छटवा सोमवार 14 अगस्त, साथवा सोमवार 21 अगस्त, आठवा सोमवार 28 अगस्त पहले सावन सोमवार पर पूजा का शुब मूरत सावन सोमवार का व्रत रखना और विदी विधान से बोले नात की पूजा करना सारी मनो कामनाय पूरा करता है घर में सुक सम्रिदी आती है, मन पसंद वर मिलता है, सारे कश्ट दूर होते है सावन सोमवार के दिन प्रदोश काल में पूजा करने का विशेश मैतो है इस साल का सावन का पहला सोमवार 10 जुलाई को पढ़ रहा है सावन के पहले सोमवार पर प्रदोश काल में पूजा करने से पूजा करने का शुब मूरत शाम पांच बचकर 38 मिनट से 7 बचकर 22 मिनट तक रहेगा चुकि इस बर सावन में ही अधिक मास पड़ रहा है लिहाजा भोले नात के साथ साथ विश्नु जी की भी पूजा करें अधिक मास के स्वामी भगवान विश्नु है लिहाजा सावन में भगवान शीव और भगवान विश्नु की पूजा करने से कुंडली में ग्रह दोश दूर होंगे सुक सोभागे बढ़ेगा अविवाहितों के विवा के योग बनेंगे आर्थिक समस्याएं दूर होंगी तो चलिए मित्रो आज हमने जाना कि किस तारिक को सावन का पहला सोमवार पड़ेगा और हमने जाना दूरलब सयोग और पूजा का मूरत तो चलिए मित्रो आज का हमारा टोपिक था इस तारिक को है सावन का पहला सोमवार जान ले दुल्लब सयोग और पूजह मूरत अगर यह मेरा वीडियो आपको पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और मेरे इस यूट्यूब चैनल आस्ता और जोतिश ग्यान को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको मेरी नही आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे इसकी अलावा मेरे आस्ता और जोतिश ग्यान के दर्शक अगर अपनी कुंडली का विशलेशन मुझसे करवाना चाते हैं तो यह मेरा कॉंटेक्ट नंबर दिया हुआ है आप मुझसे कॉंटेक्ट कर सकते हैं कि अद्मित्रों